हाय फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
यह वीडियो एक काल्पनिक खबर पर आधारित है। इसका मकसद केवल हास्य व्यंग्य, स्वस्थ मनोरंजन और राजनीतिक कटाक्ष करना है, किसी की मानहानि करना नहीं।
मोदी और इमरान में जिसका रंग ज्यादा गोरा है, उसी को मिले कश्मीर, ट्रंप का नया बयान। अपने अजीबोगरीब बयानों के लिए मशहूर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अब एक और नया बयान दे दिया है। ट्रंप ने कहा है कि कश्मीर का फैसला भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों की स्किन कलर के आधार पर होना चाहिए। जी सेवन सम्मेलन से लौटते ही ट्रंप ने कह दिया है कि नरेंद्र मोदी और इमरान में से जिसका भी रंग ज्यादा गोरा होगा, कश्मीर उसी को मिलना चाहिए, क्योंकि गोरे लोग ज्यादा अच्छे होते हैं। मुझी को देख लो। उनके इस बयान के आते ही उन्हें रंग भेदी बिल्ला बताते हुए पूरे अमेरिका में उनकी थू थू होने लगी। इसके उलट भारत और पाकिस्तान में अपने अपने पीएम को ज्यादा गोरा बताने की होड़ मच गई। पाकिस्तानियों ने तो ये कहते हुए जश्न भी मनाना शुरू कर दिया कि अब तो कश्मीर हमारा है, क्योंकि पठान तो होते ही पैदाइशी गोरे हैं। लेकिन जब भारत के लोगों ने कहा कि मशरूम खाने के बाद हमारे मोदी जी इमरान से भी ज्यादा गोरे हो गए हैं, चाहे तो फोटो मिला के देख लो, ये सुनते ही पाकिस्तानियों का सारा जोश ठंडा पड़ गया। इसके बाद उन्होंने बैकडेट के आधार पर फैसला सुनाने की मांग शुरू कर दी और कहने लगे कि फैसला पांच साल पहले के फोटो के आधार पर होना चाहिए, जब मोदी जी ने मशरूम खाने शुरू नहीं किए थे। उधर कश्मीरी कह रहे हैं कि अगर कलर के आधार पर ही फैसला करना है तो फिर कश्मीर हमारे पास ही रहने दो, क्योंकि हम इन दोनों से गोरे हैं।
माइंड The News room की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।